इससे पहले कि आज का सेशन शुरू हो, एक इंपॉर्टेंट सूचना आपके लिए। अब आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा प्रोफाइल है मनीष कुमार के नाम से, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अगर मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे वो चीज़ें लिखी हुई है कि मैंने क्या किया है और अभी मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने बीटेक कर रखा है सिविल से और अभी तक का पाँच साल का तजुर्बा है टीचिंग में और फिलहाल मैं अभी एनएफआर में भी वर्किंग हूँ, यानी कि इंडियन रेलवे में भी वर्किंग हूँ। काफ़ी लो कॉस्ट में यहाँ पे अच्छे से अच्छे एडुकेटर आपको गाइड करने के लिए है। और यहाँ पे अगर बात करें रेलवे या एसएससी या जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है या एंट्रेंस एग्जाम होता है, उस एग्जाम को क्रैक कराने के लिए इस तरह से यहाँ पे फ़ी स्ट्रक्चर रखा गया है कि कोई भी बंदा आसानी से अफोर्ड कर सकता है। आप देख पे देखेंगे कि बारह महीने का जो सब्सक्रिप्शन चार्ज है वो पाँच हज़ार है, लेकिन अगर आप चौबीस महीने के लिए लेना चाहते हैं, यानी कि दो साल के लिए लेना चाहते हैं, तो वो आपको छः हज़ार पड़ जाएगा। अगर आप मेरा जो प्रोमो कोड है वो यूज करते हैं तब ये आपको और भी लो कॉस्ट में मिल जाएगा, यानी कि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप ये मेरा प्रोमो कोड यूज करते हैं। देखेंगे कि जो पाँच हज़ार का कोर्स था वो आपको साढ़े चार हज़ार में मिल जाएगा एक साल के लिए। और अगर यहाँ पे देखेंगे बारह मंथ के लिए तो ये आपको छः हज़ार का कोर्स चौवन सौ में मिल जाएगा अगर आप इस प्रोमो कोड को यूज करते हैं। इसका और भी बहुत सारा फीचर है कि यहाँ पे आपको जो भी कोर्स मिलेगा एक स्ट्रक्चर वे में मिलेगा, अच्छे तरीके से कंपाइल किया हुआ रहेगा, कभी भी कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पे जो टेस्ट सीरीज और क्विजेज होगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, डाउट सेशन वगैरह रेगुलर आपके लगते रहते हैं।
आज अपन राष्ट्रीय उद्यान और जो जनजाति है उसके बारे में चर्चा करेंगे ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण प्रश्नों के सीरीज में। ठीक है, पहला क्वेश्चन की बात करें तो कुगती वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, ये आपसे प्रश्न पूछा गया है। आपके ऑप्शन है यूपी, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र। तो देखिए अगर हम कुगती की बात करें, कुगती लिखा जाए या कुगटी लिखा जाए, ट अगर लिखा जाए एक ही बात है। तो कुगति कब होती है? कुगति या दुर्गति एक ही वर्ड है, यानी कि अगर आप कुछ काम कर रहे हैं और एकदम से उसमें आपको असफलता मिली तो उसको क्या कहते हैं, कुगति या दुर्गति। तो दुर्गति जब आपको प्राप्त होती है तो हमेशा माँ को याद करते हैं ना, मतलब कि माँ सबसे क्लोज होती है। तो अगर आपके साथ कुगति होती है, दुर्गति होती है तो माँ को याद करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम याद करेंगे कि हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में माँ जैसा बर्ड कुछ सेंस आता है तो इससे हम याद कर लेंगे। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में कुगती वन्य जीव अभ्यारण्य है। अगला बात करें खग चंद जिंदा, नाम थोड़ा सा अटपटा है, खग चंद जिंदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो देखिए याद कैसे करेंगे, चंद, चंद जिंदा, यानी कि चंदा जो दे, ठीक है, चंदा जो दे। तो चंदा की बात जैसे ही आती है तो हम चंदा के रूप में क्या देंगे, सिक्का देंगे। ठीक है, तो ये जो आपका राष्ट्रीय उद्यान होगा खग चंद जिंदा, वो आपके सिक्किम में होगा। ठीक है, इस तरह से याद रखेंगे।
अगला क्वेश्चन की बात करें, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? अगर हम बात करें चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये आपके चंदौली में है और चंदौली काफ़ी फेमस डिस्ट्रिक्ट है यूपी का। तो इससे याद रखेंगे कि चंदौली, चंदेल, चंद्रप्रभा एक दूसरे से रिलेट करते हैं। यहाँ पे चंदेल शासक हुआ करते थे, ठीक है। चंदेल बहुत सारे लोगों के नाम में भी टाइटल रख लगा रहता है, फलाना चंदेल, यानी कि बहुत सारे लोग राकेश चंदेल, मुकेश चंदेल, इस तरह से चंदेल लगा रहता है। वो चंदेल के वंशज है। चंदेल जो प्रतापी राजा हुआ करते थे तो चंदौली क्षेत्र में ही रहते थे और चंद्र प्रभा, इसी से हम याद करेंगे चंदौली, चंद्र प्रभा, चंदेल, इस तरह से ये सभी यूपी में है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यूपी। अगला क्वेश्चन की बात करें, दाचीगाम वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? ये तो मैंने कई बार आपको बताया है कि दो दाचीगाम है वो अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। याद भी मैंने कराया था कि जो वहाँ के ग्राम जो मुखिया वगैरह होते हैं, सरपंच वगैरह होते हैं, उनको वहाँ पे मार दिया जाता है। आपको हाल फिलहाल में न्यूज़ में आया होगा कि सरपंच को मार दिया गया, यानी कि जो ग्राम सभा अगर लगती है वहाँ पे तो दबाया जाता है। वहाँ के जो टेररिस्ट हैं जम्मू कश्मीर के, ये नहीं चाहते हैं कि वहाँ पे ग्राम सभा आयोजित किया जाए, ठीक है। तो इस तरह से हम याद किए थे कि ग्राम सभा को वहाँ पे दबा दिया जाता है, तो दाचीगाम को इस तरह से रिलेट करेंगे। अगला क्वेश्चन की बात करें, जनजाति से रिलेटेड है, चेंचू जनजाति किस प्रदेश में निवास करती है? देखिए चेंचू ऐसा तो नहीं है कि एक ही राज्य में निवास करेगी, क्योंकि वो जो आदिवासी होते हैं वो कभी राज्य का सीमा समझ में उनको नहीं आती है। वो उनको जहाँ पे उचित स्थान मिलता है, उचित उनके लिए उपयुक्त इन्वायरमेंट मिलती है, वहीं पे निवास करने लगते हैं। तो ये जो चेंचू जनजाति है वो साउथ इंडिया में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यहाँ पे पहले एक ही था, आंध्र प्रदेश था, कर्नाटक के थोड़ा सा रीजन और उड़ीसा के ऊपर थोड़ा सा रीजन, यानी कि इतना लंबा क्षेत्र में ये निवास करते हैं। लेकिन मेनली ये मिडिल वाले पार्ट यानी कि आंध्र प्रदेश में निवास करते हैं। तो अब तो तेलंगाना भी हो गया, ठीक है। तो याद कैसे करेंगे? चेचू, चेचू एक ऐसा बर्ड जैसा लग रहा है कि चूचू चूचू कर रहा है कोई पक्षी। तो आदमी कब चूचू करता है? जब कोई भी चीज़ों को वो देखता नहीं है तो बस वो बक बक करते रहता है, चूचू करते रहता है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखेंगे कि जो अंधे लोग होते हैं वो चूचू करते हैं, देखते नहीं है, बस चूचू करते हैं, ठीक है। इस तरह से हम याद करेंगे इसको। और आंध्र प्रदेश से रिलेट करके उसके आसपास के राज्य जैसे तमिलनाडु को छोड़ के आंध्र प्रदेश से तेलंगाना हो ही जाएगा, ऊपर का उड़ीसा हो जाएगा, नीचे का कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, लिंबू जनजाति किस राज्य में निवास करती है? देखिए लिंबू अगर जनजाति की बात करें तो ये नेपाल में भी निवास करती है। अगर देश की बात करें तो, अगर हम इंडियन राज्य की बात करें तो नेपाल से सटा एक ऊपर में ही राज्य है जिसे हम सिक्किम कहते हैं। याद कैसे करेंगे? आप जब भी मार्केट जाते होंगे तो नींबू जरूर खरीदते होंगे, ठीक है। यहाँ पे नींबू है लेकिन नींबू आप ज़रूर खरीदते होंगे। तो नींबू ऐसा तो नहीं है दस रुपया पाँच रुपया में मिलता है, एक रुपया दो रुपया के सिक्के में मिल जाता है, तो यानी कि सिक्कम, ठीक है, इस तरह से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन की बात करें, डोंगरिया कोंध जो जनजाति है वो कहाँ पे निवास करती है? देखिए ये जो डोंगरिया कोंध जनजाति है वो एक पर्वत है Niyamgiri, Niyamgiri, N I Y A M G I R I, Niyamgiri एक पर्वत है उड़ीसा में, उसी पर्वत पे ये निवास करती है डोंगरिया, ठीक है। अब डोंगरिया को इस तरह से याद रखेंगे कि डोंगरिया जैसा सेंस दे रहा है जैसे टोकरिया, ठीक है, टोकरी, तो टोकरी वगैरह उड़ने लगता है अगर जोर से हवा चलने लगी तो उड़ने लगता है, ठीक है। तो डोंगरिया जो कोंध जनजाति है वो उड़ीसा में है, ठीक है, इस तरह से याद रखेंगे, उड़ने लगता है यानी कि उड़ीसा, अगर हवा वगैरह तेज चली तो डोंगरी या टोकरी वगैरह उड़ने लगती है। और ये अगर आपसे पूछा जाए कि कौन से पर्वत पे निवास करती है तो नियामगिरी पर्वत पे निवास करती है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सी जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित है, यानी कि कौन सी जनजाति नीलगिरी पर्वत पे रहती है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए अगर हम बात करें बगदा, बगदा यानी कि बगदा मतलब बड़ा जैसा कुछ सेंस दे रहा ना, और नीलगिरी भी जो पर्वत है कुछ बड़ा है, ठीक है, एक आप कह सकते हैं कि बहुत बड़ा पर्वत तो नहीं है लेकिन एक बड़ा पर्वत है साउथ में अगर हम जाते हैं तो, ठीक है। तो ये जो बगदा जनजाति है वो नीलगिरी जैसे बड़े पर्वत पे ही निवास करती है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े जो कि लास्ट क्वेश्चन है आज का, भील जनजाति सर्वाधिक आ, कौन से राज्य में पाया जाता है? देखिए अगर हम भील जनजाति की बात करें तो बहुत सारे राजस्थान वगैरह में भी पाए जाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि राजस्थान वगैरह आपके ऑप्शन रहेंगे तो वो नहीं होगा, लेकिन अगर हम मुख्य रूप से बात करें तो भील जनजाति एमपी में पाए जाते हैं, जो इंडिया है आपके, ये बीच का प्रदेश है एमपी। तो यानी कि देखिए भील को भला से याद रखेंगे, भील भला, ठीक है। भला आपका कब होगा? जब आप बीच में रहेंगे, इधर से अटैक होगा, इधर से अटैक होगा, इधर से अटैक होगा, इधर से अटैक होगा, तो यानी कि मेन रूप से बचेगा कौन सबसे, मतलब कि प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बचने का, यानी कि भलाई किनका होगा सबसे ज़्यादा, मध्य प्रदेश का, यानी कि मिडिल वाले जो प्रदेश हैं उनका, ठीक है। तो इस तरह से हम याद रखेंगे कि जो भील जनजाति है वो कहाँ पे निवास करती है, ये मध्य प्रदेश में। तो आशा करते हैं जितने भी क्वेश्चन आज मैंने आपको कराए वो आपको याद हो गए होंगे। इसी तरह से बने रहिएगा चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो में कोई और भी सेशन होगा जिसमें हम ज्योग्राफी हो सकता है कि एनसीईआरटी के क्वेश्चन लाएँ। आज ही मैंने आपके लिए केमिस्ट्री के एनसीईआरटी के क्वेश्चन लाए थे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था। आप लोग देखते नहीं है, देखते हैं वो तो आप पे डिपेंड करता है, लेकिन जो मैं चुनिंदा क्वेश्चन लाता हूँ इसीलिए मैं हैंड रिटन लाता हूँ, क्योंकि जो प्रिंटेड रहता है उसमें हल्के क्वेश्चन भी रहते हैं, तो मैं आपका ये नहीं चाहता हूँ कि समय ज़ाया हो, मैं ये चाहता हूँ कि आपके साथ मैं दस ही क्वेश्चन डिस्कस करूँ, लेकिन दस क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जो कि आपके टाइम कंज्यूम ना करे, सिर्फ आपको दिमाग में बैठाया जाए, ठीक है। ऐसा नहीं कि जो आपको मैं करा दूं कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, ये सबको पता होता है, तो ये सब चीज़ों को हम याद करवा के आपको समय ज़ाया नहीं करवाएंगे, ठीक है। तो बने रहिएगा चैनल के साथ। आ, अगर आप चाहते हैं कि अनअकैडमी से भी आप आ, कुछ फ़ायदा प्राप्त करें तो आप इस कोड को यूज करेंगे तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा कोई भी कोर्स खरीदेंगे तो, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो मिले, तब तक के लिए धन्यवाद।